आटो मोबाइल इंडेस्ट्री की लेटस जानकरी के लिए कार मेरेयर सब्सक्राइब करें और नौटिफकेशन बेल को पुश करें ताकि वीडियो सबसे पहले आपके पास पुश करें नमस्कार दोस्तों कार मेरेयर में आपका स्वागत है हम न्यूज रिव्यूज और अपडेट्स की बात किया करते हैं और यह वीडियो लगतार देखने के लिए नए वीडियो देखने के लिए आप सब्सक्राइब कीजिए और निचे नुटिफकेशन बेल होगी वो पुश क चलिए ताकि वीडियो सबसे पहले आपके पहुंस सके आज दोस्तों एक छोटा सा अफग्रेट और अमेज के बारे में बात करेंगे कि अमेज कैसी कार है अमेज की जो प्राइसी जनावस होएं उसे साब से कौन सा वेरियंट हमें वर्थ रहेगा उसमें 4 तरह के देगा या कौन सा में लेना चाहिए जिसमें फीचर सारे हमारे मतलब के हो और हमारे पैसा ही वजोलो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इसका वीडियो और नए रंग रूब में दोस्तों जैसे हम बात कर रहे थे अब इसका वाइड एंगल कैमरा है और फुल एच्डी है जैसे मैंने अब उपर link करके देखें मैं आपनको इसकी दिखायते ऑन गजी 7X Mark Pro के बारे में Mark 2 के बारे में जो बात कर रहे थे हम वो यही कैमरा है उसी कैमरे से मैं शूट कर रहे हो यह वाला वीडियो तो दोस्तों हम बात कर रहे हैं अमें इसमें कौन सा वैरेत आड वै रखा है कि प्राइज रखा है चाहे वो पेटरोल में गड़ी हो चाहे डीजल में हो जो उनसा भी वेरिट हो सारा में एक ही वेरियंट रखा तो यह अच्छी बात है तो दोस्तो अब हम feature wise base model से चुरू करते हैं कि क्या-क्या features है और क्या-क्या price है उनके और कौन सा value for money रहेगा दोस्तो base variant पे की variant आता है petrol डीजल दोनों में base variant में जैसे हमें पता है कि इसका price 5,60,000 पढ़ता है 5,99,900 तो दोस्तो ये वाला variant हमें लेना वर्त पनता है हम उसके वाला बात करते हैं base variant में दोस्तो 6,70,000 के गरीब हमें diesel model पढ़ता है जैसकि 1,10,000 पढ़ते है कि महंगी पढ़ती है diesel car, base variant में क्या-क्या मिलता है उसके हम बात करते है रूफ एंटीना हमें simple में जाता, spike वाला उसके बाद manon AC मिलेगा चारो power window हमें मिल जाएग इसके अंदर तिकगी की light जो बूट स्पेस में light है जो वो इसके अंदर मिल जाती है हमें वो एक अच्छी चीज है रात को बहुत मुश्किल होती है नहीं को बिलगा उसके इसका MAD जो multi information display है जो speedometer के बीच में लगा होता है वो थोड़ा size में छोटा है 3.8 x 3.2 का हमें मिलता है जो जिसमें distant to empty या temperature बाहर अंदर जो भी है वो हमें देखने को मिलता है उसके अंदर उसके बाद हम instrument parallel की बात करें तो वो dual tone में हमें मिल जाता है black and beach में हमें interior का मिलता है all of way सारे variants के अंदर ये common आ रहा है उसके बाद दो safety के अगर बात करें तो airbags, ABS, EBD, seat belt, pre-tensioner, child isofix, engine impolizer, as a standard सारे variants के अंदर है उसके बाद rear parking sensor हमें मिल जाते हैं बट कोई music system हमें इस गड़ी के अंदर नहीं मिलता तो दोस्तो इससे उपर का जो variant आता है हम उसकी बात करते हैं वो S variant है उसकी कीमत petrol में 6,50,000 तक रिबन पढ़ती है और जो 50,000 पर महंगा है CVT में 7,40,000 पर जो 90,000 पर कोशली बढ़ जाता है उसके बाद अगर डीजल में बात करें तो 7,60,000 पर में हमें डीजल में बढ़त जाता है इसमें हमें मिलता है दोस्तों टर्न इंडिकेटर्स हैं वो OVRM के अंदर आ जाते हैं उसके बाद 14 इंच के वील हमें मिल जाते हैं शाक्षिन अंटीना हमें मिल जाता है बोडी कलर आउट्डोर हैं और मिर भी हमें बोडी कलर मिल जाते हैं जो C B विलर है उसके अं सीट के बद की पॉकट, जलाओं में किसी वेरिंट में नहीं है लेकिन बेस वेरिंट में फिक्स है फ्रेंट वाले और इससे वी इस वेरिंट आ रहा है इसमें हम एड़जस्ट कर सकते हैं यह एड़जस्टेबल वाली जो फैसलिटी यह अच्छी चीज़ है इसके बाद जो कप होल्डर है वो साइडे सेज्टे के वैरिटी मेरर मिल जाता हि कप होल्डर हमें पहुर्द हमें उसके बाद पॉस्ट जो गेर शिफ्ट कुंः के वो इसमें हम मिल जाती है उसके छाद प्यानो ग्लैक और उंच्ट जो फिनिश देखके आए हैं जो लाइप वाली वीडियो में आपको दिखाया था जो प्यानो ग्लैक फिनिश जो डैश्बोर पर है और उसके डॉर्स के उपर जो फिनिश है वह मैं इसके अंदर मिल जाती है इंसाइड डोर हैंडल अब सिल्वर करों के इसमें हो जाते हैं टू टिन का एक एलसीडी स्क्रीन हमें मिल जाती है जिसके अंदर ऑक्सिन ब्लूटूथ यूएस्वी एक यूएस्वी पोर्ट मिलती है एम एफम एम्पीद्री आइपोर्ट सीरिंग मौन्टेट गंट्रोल्स और चार्ट स्पीकर हमें 17 सेंटिमीटर के इसके अंदर मिल जाते हैं दोस्तों यह है एस वीरेंट अब इसके अंदर हमें हाला की कर्वेंशनल एड लेंप है इसमें एलेडी प्रजेक्टर नहीं आते लेकिन इसके अंदर पे डेट रणिंग लाइट की स्रिक नीचे जाते हैं मडगार्ड मिल जाते हैं इस गड़ी के अंदर इसकी कीमत 7,10,000 के करीब हमें पढ़ती है जो 6,000 हमें महिंगी है से उसके पाद साथ जार पे दोनों के अंदर ही महंगी है चाहे वो CVT में ले ले चाहे वो normal गाड़ी में मिले दे डीजल में तो दोस्तों इसके अंदर हमें क्या मिल जाता है इसके अंदर हमें petrol में pedal shifter की facility हमें मिल जाती है उसके बाद auto AC मिल जाता है push start to stop button with smart key कि हमें मिल जाते है कीनि इंट्री मिल जाती है जिस एकी से हम डिगी भी सकते हैं बूट इसको बोलते हम भी मोसा कि और सीट बैल्ट कोकेट दोनों साइड में जाती है मुझा साज थोड़ा सा पड़ा आधा है साथ हम से ठी में ध्री दि स्कॉत है है हमें उसके बाद temperature का display हमें बाहर का अंदर दोनों का मिल जाता है fuel consumption का display हमें आजाता है safety में rear windshield defogger भी हमें add हो जाता है इसके अंदर तो दोस्तों ये facilities हमें वी वेरेंट के अंदर मिल जाती है है अगर हम इसके वी एक्स वेरेंट को देखें उसकी हम अगर बात करें तो उसमें क्या-क्या नहीं चीज़े और एड़र होती है यह रियर कैमरा आ जाता है और जो गाइडलाइन के साथ कैमरा आ जाता है वो इसके अंदर साथ हमें मिल जाती है इसके अदर दो USB पोर्ट आ जाएंगे और स्टेरिंग मॉंटेट कंट्रोल जो वइस को मांड के हैं वो भी हमें इसके अंदर मिल जाते हैं इसके पायत करें तो साथ लाग शाजार नौसर रोपे की गाड़ी हमें पड़ती है जो वी वेरेंट के मैनुल से 48,000 में है और पेट्रोल में 57,000 में है तो दोस्तों अगर हम इस गाड़ी की जो variants है उसकी बात करके देखके चल रहे हैं तो 90% लोग क्या करते हैं कि base variants की उपर वाली गाड़ी लेते हैं हमेशा जिसके अंदर थोड़ी बहुत facilities हमें मिल जाती है लेकिन मेरे को क्या पसंद आया है गाड़ी में मेरे को यह पसंद आया है जो इसका e variant है वो भी value for money लगा मेरे को वो अच्छा variant है उसके अंदर तक्रीबन सारी facilities जो हमें चाहिए जो seat belt pre-tentional है child isofix है safety को must लेके चलते हैं वो चीज़ें इसके अंदर मिल जाती है music system में नहीं मिलता तो क्या हो तो हम बाहर से भी लगवा सकते हैं और वैसे भी अगर हम e variant या v variant में भी अगर जाते हैं तो वैसी टू दिन का चोटा सा music system मिल रहा है full touchscreen system तो हमें top variant vx में ही जाके मिलता है तो मेरे हिसास से जो base variant है वो भी हमें लेना वर्थ बनता है क्योंकि इसकी जो base variant भी दोस्तों value for money मेरे को लग रहा है इस गड़ी के अदर और इसका v variant भी मेरे को value for money लग रहा है क्योंकि कारण मैंने आपको सारी details में बता दी कि क्या क्या इसमें कारण है क्यों मेरे को value for money लगा हाला कि s variant भी कुछ सोचने लाइक है लेकिन v variant मेरे को ज्यादा वहतर लगा क्योंकि अगर हम s variant तक जा रहे है तो थोड़ी तक और थोड़े कासे और देकर हमें जिरूर वी वेरेंट की तरफ जाना चाहिए और जो वी एक्स वेरेंट है उसके अंदर सिर्फ एक हमें टस्क्रीन सिस्टम मिल रहा है एक्स्टा और कुछ नहीं मिल रहा है जो कि हम आठ से दस जार की कीमत में हमें बाहर से भी लगवा सकते हैं अगर हम चाहें तो तो नई नई वीडियो आपके पास जल्दी जल्दी पहухंच जा हैं आप जैसे वीडियो अपोड़ होते हैं डो लगा के अरां से ध्यान से कड़ी चलाएं तंदरुस रहें नेक्श वीडियो तक जैगर